लेकिन जितनी आबादी हमारे देश की है और जो डॉक्टरों का अनुपात है, हमारे देश में कहा जाता है दस हज़ार पर एक डॉक्टर है, और जो पीपल डेंसिटी है चीन के मुकाबले अगर आप तुलना करते हैं तो वो ढाई से तीन गुना ज़्यादा है। उस परिस्थिति में क्या हम किसी बड़े खतरे से निपटने के लिए इक्विप्ड हैं, तैयार हैं?
नहीं, मैं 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 एक चीज़ समझना चाहता हूँ। आज अब हम जो परेशान हो रहे हैं, आज हम बोलते हैं पचहत्तर केसेस हैं, हमारी आबादी देखो, वही आबादी 135 करोड़ की आबादी है, पचहत्तर लोग को बीमारी हो गई तो हम जो कदम उठा रहे हैं वो सही मानों में सख्त कदम है। पचहत्तर और 135 करोड़ का जब आंकड़ा देखते हैं तो हमको एक समझ में आता है कि हमको जिस ढंग से हमने काम किया है, हमको ऐसे नहीं लगता है कि पूरी ओवरवेलम करेगी सिस्टम को। आज आप जब बाहर के देश से तुलना करते हैं तो वहाँ तो पहले से कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो चुका था, उनके इसमें जो कम्युनिटी डायग्नोसिस बोलेंगे वो लेट हुआ कि हमारे देश में ये बीमारी आई क्या, वो हमने सही ढंग से किया। हमने ऐसे अगर देखा जाए तो हमने वुहान से स्टूडेंट्स उठा के लाए, हम ईरान से लोग लेके आ रहे हैं, इटली से लोग लेके आ रहे हैं, क्योंकि हमको जो भी है वो बाद में अगर आया, बगैर पूछे अगर आया और उसको बीमारी है, उसे रोकने के लिए हमको ये अच्छे स्टेप्स हम लोगों ने लिए हैं। मुझे नहीं लगता है आज के तौर पे, जैसे मैं बोलता हूँ मैं कोई खुदा नहीं हूँ, लेकिन एक बोल सकता हूँ कि हम इतना न डरे कि पचहत्तर लोगों से उसके सौ सौ दो दो सौ कांटेक्ट भी रहें तो वो संख्या इतनी छोटी है, आज तो हम उसको बराबर ढंग से हैंडल कर पा रहे हैं।
आपको लगता है कि सरकार गंभीरता से ले रही है लेकिन लोग हल्के में ले रहे हैं इस चीज़ को अभी भी? क्योंकि फ्रांस के लोगों का कहना है, इटली के लोगों का कहना है कि शुरुआत में जब उनको ये बातें बताई गई थी तो उनको भी लगता था कि सामान्य फ्लू है, बुखार है, इससे तो हम लोग लड़ ही सकते हैं। लेकिन जब अचानक से मरीजों की संख्या तीन गुना, चार गुना, पांच गुना बढ़ने लगी और आज लॉकडाउन की स्थिति आई है, तो वो दुनिया के और देशों को मैसेज दे रहे हैं वहां के लोग कि हमारी तरह हल्के मत लीजिएगा।
नहीं, हल्के मुझे नहीं लगता है हमारे लोग हल्के से ले रहे हैं। एक्चुअली अपने यहाँ तो पैनिक फैल चुका है। वो पैनिक के हिसाब से अगर आपने देखा है तो लोग एक दूसरे से मिलते वक्त ज़रा संभल के मिल रहे हैं। आप देखते हैं, कई सुनते हैं कि मास्क मिल नहीं रहे हैं, आपको सैनिटाइज़र नहीं मिल रहे हैं। इसका मतलब है लोग में, लोगों में जागरूकता आई है, लेकिन डर के मारे अगर हम ये करने जाएं तो उसका असर ज़्यादा देर ठहरता नहीं। इसलिए हमको कहीं तो बैलेंस लाना पड़ेगा। उनके जहाँ जो हुआ है, मैंने इसमें परेशान नहीं होना है कि अमेरिका में इमरजेंसी आ जाएगी या चाइना ने पूरा लॉकडाउन किया था, पूरी मिलिट्री का इस्तेमाल किया, उनके घरदार भी बंद किए थे, लेकिन ये हालत हमारे यहाँ आएगी क्या, इसके बारे में हमने सच्चाई से देखना है, दोनों का बैलेंस रखना है, पैनिक भी नहीं, लेकिन प्रिकॉशंस को भूलना भी नहीं है, कॉम्प्लेसेंसी भी नहीं आना है।